चलिए आज कुछ Maggi के साथ एक्सपेरिमेंट किया जाए। जी हाँ दोस्तों, आज हम बनाएंगे Maggi biryani. आपने Maggi तो बहुत तरह की खाई होंगी, लेकिन आज ये हम कुछ हटके नाश्ता बनाएंगे जो आप ब्रेकफास्ट में बहुत ही इजीली बना सकते हैं और ही बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है। आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी क्योंकि ये एकदम हटके है, बिल्कुल ही अलग इसका टेस्ट लगेगा, बहुत ही ज़्यादा यमी यमी देखने में भी लगेगी, जैसा कि इसके नाम में ही है Maggi biryani. तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं फटाफट से इसको बनाने का तरीका। यहाँ पे हमने कढ़ाई ली है, तो लोहे की कढ़ाई ली है, उसमें हमने ऑयल डाल दिया है दो बड़े चम्मच। जब वो ऑयल गर्म हो जाए तब यहाँ पर हम ये प्याज डालेंगे। तो यहाँ पे हमने तकरीबन एक प्याज लिया है, उसके हमने थोड़े से प्याज के लंबे लंबे पीसेस कर लिए हैं, जिससे कि इसको हम बिल्कुल डार्क ब्राउन होने तक भूनेंगे। तो ये सिर्फ हम डेकोरेशन के लिए रख रहे हैं। तो अगर आप इस तरह से पसंद करते हो प्याज खाना तो आप भून सकते हैं। तो यहाँ पर जब ये आपका प्याज एकदम डार्क ब्राउन हो जाए तब इसको हम अलग से निकाल के रख लेंगे साइड में, और बाकी के ऑयल में हम बाकी का बचा हुआ प्याज जो कि हमने स्क्वायर शेप में काट कर रखा था, क्यूब शेप में काट कर रखा था, उसको हम डाल देंगे। तो यहाँ पे हमने बारीक काट के रखा है छोटा-छोटा, तो इसको हमने डाल दिया है। थोड़ी सी आपको हरी मिर्चें भी दिख रही होंगी, इसमें एक दो आ गई हैं क्योंकि इसी में साइड में रखी हुई थी। इसको हम मिर्च को बाद में डालेंगे। तो इसको भी हम भून लेते हैं जब तक इसका कच्चा पन्ना निकल जाए। और यहाँ पे साथ ही में हम डाल देंगे ये जीरा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे हाफ टेबल स्पून आपको जीरा लेना है, उसको भी हमने साथ में डाल दिया। और इसी के साथ में हम यहाँ पर मिक्स कर देंगे ये हाफ टेबल स्पून सौंफ। तो इससे जो फ्लेवर इसका आता है बिरयानी का, बहुत ही ज़्यादा मज़े का आता है। आप इसको सौंफ को एक बार ज़रूर यूज़ करके देखिए Maggi में, बहुत ही डिफरेंट फ्लेवर आपको लगेगा खाने में। साथ ही में हम यहाँ पे डाल देंगे डेढ़ टेबल स्पून जो है आपका धनिया पाउडर। तो धनिया पाउडर भी मसालों में से अगर हम डालेंगे तो बहुत ही एकदम बढ़िया फ्लेवर देगा। और हाफ टेबल स्पून डाल देंगे हल्दी का पाउडर। अब हम यहाँ पे जो हरी मिर्च हमने काट कर रखी है, दो हरी मिर्च हैं वो हमने काट कर रख दी हैं, उसको हम डाल देंगे। तो इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से भून लेंगे, यानी कि मिक्स कर लेंगे। और लो फ्लेम में ही हम यहाँ पे मसालों को भूनेंगे, जिससे कि ये मसाले हमारे जले ना। तो यहाँ पे धीमे धीमे ये भुन रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑयल जो है इसका छोड़ने लगा है और ये धीमे धीमे इसके सारे मसाले भुन रहे हैं। तो ध्यान रहे फ्लेम जो है आपका मीडियम और लो पे रहना चाहिए, तभी इसके मसाले जलेंगे नहीं। अब हम यहाँ पे डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर, इसको हमने काट लिया है। अब इसके ऊपर हम डाल देंगे थोड़ा सा वन पिंच के हिसाब से नमक, यानी कि वन फोर्थ टेबल स्पून हम इसमें नमक डाल सकते हैं, जिससे कि टमाटर अच्छे से गल जाएँ। और इसको भी हम अच्छे से चला लेंगे ऊपर नीचे, जिससे कि नमक जो है अच्छे से टमाटर में लग जाए। और आप जानते हैं कि नमक जो है जल्दी से टमाटर को गला देता है, हमने इसीलिए यूज़ किया है। और बाद में भी हम नमक डालेंगे और मसालों में भी नमक होता है, तो आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से डालिएगा जितना आपको नमक खाना पसंद हो। आप देख सकते हैं अब ये टमाटर जो है गल गए हैं। अब इसको हम ढाक देते हैं, ढाक के जल्दी से पका लेंगे, जिससे कि टाइम हमारा बच जाएगा और टमाटर जो है हमारे अच्छे से जल्दी से गल जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अब हमें यहाँ पे पानी डालने की ज़रूरत है, तो थोड़ा सा हम यहाँ पे पानी डाल देते हैं, और जिससे कि पानी जो है गर्म होगा अच्छे से और उसके अंदर जूस आ जाएगा पानी के अंदर। टमाटर का जितना भी जूस होगा सारा वो पानी के अंदर आपका आ जाएगा। तो इसी तरह से हमें टमाटर को पका लेना है। और साथ ही में जो Maggi है, मसाला है Maggi का, वो हम डाल देंगे ऊपर से इस तरीके से। तो एक पैकेट हमने Maggi का मसाला डाल दिया है। यहाँ पे हमने मसाले को भी अच्छे से चला लेना है, इसी के साथ पकाना है। और बाकी के मसाले हम बाद में डालेंगे, आप देखते रहिएगा बाद में हम कब डालते हैं। तो यहाँ पे हम तीन पैकेट Maggi का यूज़ करेंगे, तीन पैकेट Maggi को बनाएंगे, उस हिसाब से सारी चीज़ें डालेंगे। यहाँ पे हमने वन टेबल स्पून दही लेना है और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसका बड़ा अच्छा फ्लेवर आता है अपने आप में। आपने इस तरह की Maggi कभी बना के देखी नहीं होगी तो ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही ज़्यादा अलग टाइप की, डिफरेंट टाइप की ये Maggi है। इसको नाम ही है Maggi biryani. और यहाँ पे हम थोड़ा स्वाद के अनुसार डाल देंगे लाल मिर्च, अपने कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से डालिएगा, क्योंकि हमने हरी मिर्च भी ऑलरेडी डाली हुई है। और थोड़ा सा हम डाल देंगे यहाँ पे पानी। पानी हमें उतना डालना है जितना कि हमारे जो Maggi है वो अच्छे से डूब जाए, यानी कि गलने लायक हो जाए, इतना हमें पानी डालना है। तो यहाँ पे अंदाज से आप जितने भी Maggi बना रहे हो उस हिसाब से आप पानी रखिएगा। और पानी जब खौल जाए, ढाकने के बाद, हमने इसलिए ढाक दिया था जिससे पानी जल्दी से खौल जाए। उसके बाद ये Maggi है, इसको हम इस तरह से पीसेस कर लेंगे, बीच में से तोड़ लेंगे लंबाई में। एक Maggi डाली और ये दूसरी Maggi भी हम इसी तरह से इसके पीसेस करके तोड़ के डाल देंगे। और यहाँ पे ये रही तीसरी Maggi. तो तीन Maggi के हिसाब से आपको ये सारी चीज़ें डालनी होंगी। तीन Maggi डालेंगे और इसमें से हम जो है एक Maggi का मसाला ऑलरेडी डाल चुके हैं, दो Maggi के मसाले हम इसके बाद में ऊपर से डालेंगे। अब हम इसको फिर से ढक देते हैं, प्लेट वगैरह से भी आप ढक सकते हैं। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे इस तरीके से आपकी Maggi जो है हाफ कुक हो जाएगी।
आप देख सकते हैं। तो अभी हमें इसी स्टेज पे थोड़ा सा और इसको पका लेना है। इसको हम फिर से ढक देते हैं और थोड़ी देर बाद हम फिर से इसको खोलेंगे और यहाँ पर डाल देंगे बिरयानी मसाला। इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है बिरयानी मसाले से और इसमें ऑलरेडी नमक भी होता है, मिर्च भी होती है, तो आप अपने अंदाज से डालें। और ऊपर से हम डाल देंगे Maggi का मसाला फिर से। तो यहाँ पे हम दूसरी बार Maggi का मसाला यूज़ कर रहे हैं। और उसके बाद जो हमने प्याज जो है भून के रखे थे उसको भी ऊपर से हम डाल देंगे थोड़े से। उसके बाद फिर से हम Maggi का मसाला डालेंगे। ये तीसरा Maggi का मसाला है और यहाँ पे हम थोड़ा सा डालेंगे, थोड़ा बचा लेंगे, उसको हम बाद में यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हमने Maggi का मसाला भी डाल दिया है, प्याज भी डाल दिया। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। ये देख सकते हैं अब अभी भी Maggi को पकाना बाकी है। तो अब इस स्टेज पे हम यहाँ पर डालेंगे अंडे। तो आप देखिए अंडे को किस तरीके से डालना है जिससे कि डिफरेंट लुक आए और डिफरेंट खाने में भी मज़ा आए। तो ये देख सकते हैं आप, इस तरह से आप तोड़ेंगे बीच में और ये दोनों हाथों से इस तरीके से इजीली निकल आएगा अंडा। तो यहाँ पे हमारी तीन Maggi हमने यूज़ की थी, तो हम अंडे भी तीन ही डालेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए दूसरा अंडा भी हम इसी तरीके से डाल देते हैं। तो यहाँ पे इस अंडों को इसी तरीके से आपको डालना है एकदम साबुत। और ये यहाँ पे तीसरा अंडा, इसको भी हमने इस तरीके से डाल दिया है। थोड़ा सा अलग कर देते हैं इसको, अलग-अलग, क्योंकि ये इसी में रहेंगे, इसी में पकेंगे। अब ऊपर से हम Maggi का मसाला डाल देते हैं, जो हमने बाकी का बचा के रखा था वो इसलिए रखा था क्योंकि जो अंडे हैं वो हम मिक्स नहीं करेंगे, ऐसे ही रखेंगे तो फीके लगेंगे अंदर से, इसलिए Maggi का मसाला ऊपर से थोड़ा सा छिड़क देते हैं जिससे कि इसके अंदर जो है एब्जॉर्ब हो जाएगा। अब हम इसको ढक देंगे और बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर, मीडियम नहीं यानी कि लो फ्लेम पर हमें इसको पकाना है। मीडियम से भी कम से कम, जो आप इंडक्शन पे पका रहे हो तो इंडक्शन पे जो सबसे लो पॉइंट है आप उस पर पकाएं और गैस पे एकदम लो पे पकाएं। इसको चेक कर लेंगे बीच में और फिर ढक देंगे। फिर थोड़ी देर बाद फिर खोल के देखेंगे और इसको देख सकते हैं हमारी Maggi जो है एकदम रेडी हो गई है। आप देख सकते हैं क्या बढ़िया लुक आया है, देखने में कितनी बढ़िया लग रही है। हाफ बॉयल टाइप का जो अंडा है वो हो गया है इसमें, इसका फ्लेवर आपको आएगा हाफ बॉयल एग का। और इसी तरीके से हम ये सर्व कर लेंगे Maggi को। बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल है, आप खा के देखिएगा ये Maggi biryani एकदम नए डिफरेंट स्टाइल में। आपने अगर नहीं बना के देखी हो तो ज़रूर ट्राई करिएगा और फिर बताइएगा कमेंट कर कर के आपकी Maggi कैसी बनी। तो फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं, आपने अगर हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं किया हो तो इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर सकते हैं और आप कमेंट करके बता सकते हैं। अगर अच्छी लगे तो अपने फ्रेंडों को भी शेयर करें ये Maggi. और आप इस तरीके से अपने ब्रेकफास्ट में भी बनाकर खा सकते हैं, स्कूल में भी टिफ़िन में ले जा सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया लगती है ये Maggi खाने में। और शेयर करें इस वीडियो को, अगर अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें हमारा चैनल, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें जिससे आपको हमारे इसी तरह के डिफरेंट डिफरेंट टाइप की रेसिपीज़ मिलती रहेंगी, नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो फ्रेंड्स चलिए इसको तो हम खाने जा रहे हैं और आप खा के बताइएगा कि आपको कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and thanks for watching my channel Sumero Kitchen. Like करना ना भूलिएगा, सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।